नश्कार बोस्तों स्वागत आप सबका हमारे यूटूब चैनल असोका क्लासिज में आज मैं आप लोगों के लिए कंसेप्ट सेथ करने वाला भोजन और वैक्टिस अजी आपने कई बार क्यूशन से एक्जाम में देखा होगा गीवन होता है कुछ वैक्टियों के लिए इतने दिन का भोजन है और इतने दिन के बाद इतने वैक्टि या तो आ जाते हैं या फिर चले जाते हैं तो जो रिमेनिंग भोजन है या रिमेनिंग खाना जो है बच्चा हुआ खाना वो कितने दिन चलेगा ये कंसेप्ट आपसे कई बार पूछा जाएं, तो इस concept को आज हम कैसे sol करेंगे और hardly इस concept को sol करने में आपको 5 सेकंड होगे, हैं जिक 5 सेकंड में इस क्योस्ड को आप कैसे sol करेंगे तो चलिए देखते हैं, एक्जामपस लेके और sol करते हैं, कैसे, तो क्योस्ड जैसा आपको given है, कि उससमें जैसा है इसमें बताया सो वैक्तियों के लिए 80 दिन का भोजन एवलेबल है 35 दिन के बाद 40 वैक्ति चले गए सेस भोजन कितने दिन चलेगा यह जाना जाता है 35 दिन के बाद 40 वैक्ति चले गए अब भोजन कितने दिन चलेगा यानि रासन जो है उनका वो कितने दिन तक चलेगा तो देखे जैसा कि आपको पता है सो वैक्तियों के लिए भोजन जो एवलेबल है 80 दिन पर अब इसने कहा 35 दिन बाद यानि असी मिल से अगर 25 दिन की बाद की जाए 35 दिन बाद वैक्ति चलेगा चालिस अब अगर यहां पर सोचने वाले बाद है 35 दिन तक तो भोजन सो वैक्तियों ने किया है अब सो वैक्तियों ने भोजन किया 35 दिन तो रिमेनी कितना 45 देश अभी जो रासन बचा हुआ है खाना जो बचा हुआ है 45 देश का कितने वैक्तियों के लिए यह सो वैक्तियों अभी हम चालिस की बाद नहीं करेंगे अगर 35 दिन तक सो वैक्तियों ने खाना खाया है तो 45 दिन का खाना अभी भी सेज़ना है सो वैक्तियों अब यहां से क्योशन थोड़ा सा टर्म करता है इसमें कहा 40 वैक्तियों अब चले गए टोटल कितने सो सो में से अगर 40 चले जाएंगे तो बचेंगे कितने साथ और अब यह जाना जाता है यह साथ वैक्तियों के लिए यह रासन कितने दिन चलेगा यह खाना कितने दिन चलेगा तो अब आपको पता है जिस खाने को सो वैक्ति 45 दिन में खाते हैं तो साथ वैक्ति तो उस खाने को और ज्यादा दिन चलेगा उनके लिए तो यानि सो वेक्टिव के लिए खाना है 45 दिन का साथ वेक्टि अगर इसी खाने को खाएगे तो ज्यादा दिन चलेगा यानि इन्टु हंडर डिवाइड बाई 60 और जब यहां से आप कैंसल करें अगर खाना सो वेक्ट की 45 दिन में खाएगे उसी खाने को साथ वेक्ट की 75 दिन में खाएगे तो इस टाइप के क्योस्टि को आप ऐसे सोल करें एक और एक्जामपल लेकिए अब हम देख लेते हैं इस क्योस्टि को कैसे सोल करें अब क्योस्टि में गेवन हैं आपको 200 वेक्टियों के लिए 36 दिन का भोजन एमलेवर हैं क्या बतायां 200 वेक्टियों के लिए 36 दिन का भोजन एमलेवर हैं 16 दिन के बाद 140 वैक्ति चले गए क्या बता है इसने 200 वैक्ति भोजन को कर सकते हैं 36 दिन और 16 दिन के बाद 140 वैक्ति चले कर अब यह जाना जाता है सेज वैक्ति इस भोजन को कितने दिन चलाएं गया कितने दिन तक यह रासन को खाएं तो जैसा कि क्यूस्टन में इसने बताया 200 वैक्ति के लिए भोजन हैं 36 दिन अब इन 200 वैक्ति उन्हें कहा हैं कि 16 दिन के बाद अगर देखा जाएं 200 वैक्ति ने 16 दिन बोजन किया तो 200 वैक्ति 16 दिन बोजन कर लेते हैं तो बोजन बचा 20 दिन का कितने वैक्ति उपेगी 200 वैक्ति हाजी 200 वैक्ति भोजन करेंगे 20 दिन यानि जो बचा हुआ रासन है वो 20 दिन का है अब यहां से क्यूस्टनस में चेंज आता है इसने कहा है कि 140 वैक्ति चले गए अगर 200 में से 140 वैक्ति चले जाएंगे तो वैक्ति कि इतने रह जाएंगे 60 अब यहां से जाना चाथा है जिस भोजन को 250 दिन में झाते हैं उस भोजन को 60 वैक्ति कि किमने दिन में खाएंगे हमें पता है 200 वेक्ट्यू के लिए रासन है 20 दिल का तो 60 वेक्ट्यू तो इसको और ज्यादा दिन चलाएंगे और ज्यादा के लिए 200 से मल्टिप्लाइं तो आप कहेंगे 200 वैक्ट्यू के लिए 36 दिन में चलता था सोला दिन के बाद 140 वैक्ट्य अगर चले जाएं तो वो भोजन जो रिमेनिक 60 वैक्ट्यू है वो दोस्तों बटे नहीं 3 दिन 200 वारी ट्री डेज में खाप गए अब इसी टाइप का एक और क्योश्ट्यू देक लिती हैं इस क्योश्ट्यू हम क्या करते हैं यह तो है बैक्ति चले गए अगर माननौ क्योश्ट्यू से कह दिया जाए कि बैक्ति आगे तो आप क्या करें तो एक और एक्जाम्पल हम देखते हैं इस 200 वैक्ति खाना खाते हैं 36 लेज यानि 36 दिन का रासन है 200 वैक्ति अब इसने बता है कि 20 दिन बाद 120 वैक्ति ओरा यानि 200 वैक्ति उन्हें अगर देखा जाए तो 20 दिन तो खाना खाया है ना तो यहां से क्या बचा 16 दिन का रासन बचता है कितने वैक्ति के लिए 200 वैक्ति 16 दिन का रासन है 200 वैक्ति के लिए अब यहां पे क्या हुआ 120 वैक्ति आगे मतलब 200 वैक्त पहले थे 120 और आगे कोडल होचन है आपके 220 अभी ज WOW जाना चाहता है जिस बोजर को 216 दिन में करते थे 320 वैक्ति उस बोजर को कईतने दिन में finish करतेंगे तो जैसा कि आपको पता है दो सो वैक्ति बोजर करते हैं सोला दिन भी तो तीन सो बीस रैक्तियों के लिए तो यह रासर कम दिन चलेगा तो क्या करें हम यहां से त्री ट्रिटी और यहां से सिक्स्टीन ट्रिटी यानि टैन डेज अब आप क्यूस पर क्यारा मिला जो जो बोजर दो सो वैक्ति-छतिस दिन खा सकते हैं अगर बीस दिन के बाद 120 वैक्ति और आ जाये सेस बोजन आपका दस दिन चलेगा इस टाइप के क्यूस्छों को आप इस स्ट्रीट के मादन से आसानी से सोल कर सकते हैं। उमीद करता हूं कजसेट आपको समझाए।